श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। गुरुजी पंडित जी प्रदीप मिश्रा जी द्वारा बताए गए वैशाख के माह के बहुत ही सारे उपाय है। जी हाँ, और गुरुजी ने लास्ट ईयर सबसे रिक्वेस्ट की थी, सबसे प्रार्थना की थी, निवेदन किया था कि वैशाख के महीने के ये उपाय तो अवश्य कीजिएगा। इस बार जो वैशाख का महीना है वो 21 मई तक रहेगा, तो यह विशेष उपाय आप वैशाख के महीने में पूरे महीने करें और पूरे महीने नहीं कर सके तो विशेष तिथियों पर तो इन उपायों को अवश्य कीजिएगा। तो चलिए वीडियो शुरुआत करते हैं। अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम हर हर महादेव अवश्य लिखिएगा। पहला उपाय, यह विशेष मनोकामना पूर्ति उपाय है और वैशाख के महीने में अगर हम यह उपाय नियम से रोज पूरे महीने कर लेते हैं तो आपकी मनोकामना अवश्य पूरी होती ही होती है। और अगर आप नियम से पूरे महीने नहीं कर सकते तो जितने भी दिन कर सके वैशाख के माह में अवश्य कीजिएगा। क्या करना है देखिए, आपको सबसे पहले वैशाख के माह में अपने घर में एक मिट्टी का पात्र तो रखना ही रखना है। जी हाँ, या तो आप मटका या छोटी सी घड़ी, घड़ी जो होती है मतलब छोटा सा माटी का कलश रख ले, मटका रख ले, यानी छोटा सी मटकी रख ले, ये आप माटी की अपने घर में अवश्य रखें। और क्या करें, आपको मिट्टी के बर्तन का जल यानी मिट्टी के पात्र का जल आपको रात भर भर के रखना है और अगले दिन सुबह तांबे के कलश में उस जल को डाल लेना है। अगर आपके घर में मटका है तो मटके का जल आप एक लोटा भर सकते हैं और अगर आपके घर में मटका नहीं है तो आप क्या करें, एक माटी का बर्तन ले लें या एक दीपक भी हो तो दीपक में जल भर कर रख दें रात को और अगले दिन सुबह उस जल को पात्र में डाल लें और फिर उसका जल साथ में उसमें एक बेलपत्री डालें। ठीक है, ये तो जल की बात की बात हो गई। अब उस जल के अंदर आपको एक बेलपत्री डालना है। बेलपत्री डालकर उस बेलपत्री को निकाल लो और उस जल को अपनी मनोकामना बोलकर महादेव के ऊपर समर्पित करो। पूरे वैशाख के महीने में सेम ऐसे ही करो। अगर बेलपत्री आपको रोज नहीं मिल सकती है तो जल घर से लेकर जाओ, बाबा के ऊपर बेलपत्री चढ़ी रहेगी, चढ़ी हुई बेलपत्री को उठा लो, उठाकर उस बेलपत्री को धो लो, धोने के बाद अपने पात्र में डाल लो और डालकर उस बेलपत्री को निकाल लो और उसका जल आपकी जो भी मनोकामना हो, मनोकामना बोलकर जब भी व्यक्ति वैशाख के महीने में बेलपत्री वाला जल समर्पित करता है ना बाबा पर, बाबा उसकी मनोकामना बहुत ही जल्दी पूरी करते ही करते है। तो ये विशेष वैशाख के माह का मनोकामना पूर्ति उपाय है। दूसरा उपाय, गुरुजी ने कहा है वैशाख के माह में पूरे महीने में एक दिन, पूरे महीने में एक दिन आपने देखा होगा बेलपत्री के वृक्ष में बिला लगता है, बिला यानी बेल फल लगता है। उस बेल फल को आपको पूरे महीने में किसी एक दिन महादेव के ऊपर समर्पित करना है। जी हाँ, इससे क्या फायदा मिलेगा तो गुरुजी ने कहा है वैशाख के माह में बेल का फल, जी हाँ, पूरा एक पूरा बेल का फल, ऐसा नहीं कि उसको गूदा वूदा कुछ नहीं, पूरा बेल का फल। जो व्यक्ति बेल का फल महादेव पर समर्पित करता है उसे एक हजार अश्वमेघ यज्ञ के बराबर फल की प्राप्ति होती है। तो अगर अभी आप अपने खाते के अंदर पूर्ण लिखना चाहते हैं तो वैशाख के माह में एक बेल का फल महादेव के शिवलिंग के ऊपर अवश्य समर्पित करें। एक महीना रहता है वैशाख का माह, एक महीने में किसी भी जुगाड़ लगाकर आप बेल का फल इकट्ठा कर ले और एक बेले का फल शिवलिंग पर समर्पित कर दे। गुरु जी ने यहाँ तक बताया था कि जो बेल फल हम चढ़ाते हैं वैशाख के माह में, उस बेल के फल को आप उठाकर घर ला सकते हो। जी हाँ, घर लाकर जब वैशाख का माह पूरा हो जाए उसके बाद एक हफ्ते तक उस बेल के फल का गूदा उस व्यक्ति को खिला दे जो व्यक्ति को पेट में पथरी हो गई हो, पाचन क्रिया अच्छी नहीं हो। वो व्यक्ति अगर लगातार एक हफ्ते तक उस बेल फल को खा लेता है ना, जो हमने वैशाख के महीने में चढ़ाया था बेल का फल, तो उसकी पाचन क्रिया अच्छी होती है, पथरी की समस्या समाप्त हो जाती है। तीसरा उपाय, गुरुजी ने कहा था वैशाख के महीने में अगर धन संपदा वैभव को बढ़ाना चाहते हैं, जी हाँ जी हाँ, अगर पैसों की तंगी है, कमी कमी है और आप चाह रहे हैं कि आप पैसों की समस्या दूर हो जाए, तो इसके लिए वैशाख के महीने में दो वर्ष की पूजा का महत्व है। इन दो वर्ष में से अगर किसी एक वर्ष की पूजा आप नियम से करते हो तो जीवन में काल में से धन संबंधी जुड़ी समस्याएं दूर हो जाती है। दो वृक्ष कौन कौन से? तो पहला गुरु जी ने कहा था बेलपत्री का वृक्ष, जी हाँ, उसकी रोज पूजा आराधना करे वैशाख के माह में, या फिर आपके घर में ही तुलसी माता की क्यारी तो होगी, तो तुलसी माता की क्यारी की नियम से एक माह तक लगातार पूजा आराधना करे तो घर में तभी भी पैसे की तंगी नहीं आएगी। चौथा उपाय, अगर बहुत ज़्यादा रोगीला शरीर है, रोगों से मुक्ति नहीं मिल पा रही है, तो ये उपाय करके देख लिए, कई पूजा आराधना करके देख लिए, तो रोगों से मुक्ति के लिए और स्वस्थ होने के लिए आप वैशाख के माह माह में ये नियम धारण करें। जी हाँ, नियम से कर सके तो बहुत अच्छी बात है, और नियम से नहीं कर सके तो सोमवार सोमवार या प्रदोष तिथि आ जाए या शिवरात्रि आ जाए वैशाख के माह की, तो आप यह उपाय कर लें। आपको क्या करना है, बेल फल का खोल लेना है। खोल क्या होता है, देखिए बेल का फल होता है, उसके अंदर जितना गूदा होता है पूरा गूदा निकाल लो, ठीक है। पूरा गूदा निकालने के बाद जो बेल का फल हो उस फल को आपको, यानी जो खोल बसता है उस खोल में जल भरो और जल भरकर, यानी उस खोल में जल भरा, जल भरकर उस जल को तांबे के पात्र में खाली कर लो और खाली करने के बाद फिर उसका जल आपको शिवालय जाकर महादेव के ऊपर समर्पित कर देना है। समर्पित कर दे, जल को झेल ले और झेल का उसका आचमन कुंदकेश्वर महादेव का नाम लेकर करना शुरुआत।
यह विशेष उपाय है रोगों से मुक्ति पाने के लिए, जो केवल मात्र वैशाख के माह में ही किया जाता है। पांचवा उपाय, घर में सुख शांति समृद्धि बनी रहे, घर में लड़ाई झगड़े कलेश बिल्कुल ना हो, इसके लिए गुरुजी ने बताया था जैसे कि वैशाख के माह में दो वृक्ष की पूजा का महत्व है, या तो बेलपत्री या फिर तुलसी माता। अगर आप एक लोटा जल वैशाख के महीने में लगातार नियम से या तो बेलपत्री के वश में समर्पित करें या तुलसी के क्यारे में समर्पित करें, अगर लगातार नियम से करते हैं तो घर में सुख शांति समृद्धि बनी रहती है, घर कलेश दूर होता है। तो यह कुछ विशेष उपाय थे जो वैशाख के माह में करने के। आप पहले दिन शुरुआत कर दें, में लगातार कर सके तो बहुत अच्छी बात है, या फिर जितने भी दिन आप कर सके महादेव पर यह विशेष उपाय आप कर सकते हैं। वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ और लोगों तक जरूर शेयर कीजिएगा। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।